The Tablecloth, मेज़पोश। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanjeev Jain. तो ये जो कहानी आज मैं आपको बता रहा हूँ ये एक्चुअली में एक सच्ची कहानी पर बेस्ड है। तो ये जो है एक पास्टर हैं यूएस के अंदर में, पास्टर रॉब रीड। तो ये उनकी बताई हुई कहानी है और ये एक्चुअल में ट्रू स्टोरी है। तो ये जो पास्टर हैं ये कहते हैं कि मेरे को जो है एक नई चर्च असाइन की गई मेरी फैमिली को कि तुम जा करके इसकी मिनिस्ट्री को संभालो। तो ये जो थी कि ये बंद हो गई थी चर्च, तो ये सबर्बन ब्रुकलिन में थी। तो कहते हैं हम अक्टूबर में हम लोग इस चर्च के पास गए, लेकिन हम बहुत एक्साइटेड थे। लेकिन <laughs> जब चर्च को देखा तो पाया कि एक्चुअली में बहुत ही बुरे हाल में है, बहुत इसको काम चाहिए, बहुत ही खराब कंडीशन में है। तो हमने एक गोल बनाया कि ठीक है अभी अक्टूबर है, दिसंबर में क्रिसमस है, दिसंबर तक इसको चकाचक कर देंगे ताकि वहां पे अच्छे से जो है क्रिसमस ईव सेलिब्रेट कर सकें और अपनी सर्विस जो है पहली सर्विस क्रिसमस ईव पे करूंगा। तो मैंने जो है बहुत मेहनत करी और उस चर्च को ठीक किया। उसकी के भी प्लास्टर खराब थे, उसकी छत टूटी हुई थी, लीक कर रही थी, पेंट की रिक्वायरमेंट थी और बहुत मैंने मेहनत करी और 18 दिसंबर को अहेड ऑफ शेड्यूल मैंने बिल्कुल ठीक कर दिया इसको। लेकिन कमाल ये हुआ कि 19 तारीख को बहुत ही जबरदस्त स्टॉर्म आया और बहुत बरसात हुई, बहुत स्टॉर्म आया, दो दिन तक जो है बरसात होती रही। तो 21 तारीख को जब मैं चर्च गया तो देख के जो है मेरा मतलब जो है देख के मैं हैरान था कि भी छत लीक करने लग रही है, बहुत जगह पे पेंट फिर से खराब हो गया है। बल्कि चर्च में जो जहाँ पे हम लोग प्रे करते हैं उसके पीछे की तरफ जो दीवार है उसमें जो है प्लास्टर गिर गया और you know वो पूरा सीमेंट दिखाई दे रहा है, बहुत ही बुरा लग रहा है। कहते हैं कि सारा जो मेरी मेहनत थी, तो मैं बहुत ही डिस्करेज हुआ। मैंने कहा कि अभी ये 25 तारीख आ रही है तो मैं इसको कैसे ठीक करूंगा, कितना खराब लग रहा है इसको। तो ऐसे में तो हम यहाँ पे जो है क्रिसमस सेलिब्रेट कर ही नहीं सकते, क्रिसमस की सर्विस कैसे करूंगा मैं। तो कहते हैं मैं इसी असमंजस में था, अपने घर की तरफ निकला तो रास्ते में देखा कि किसी रेजिडेंट ने ना यार्ड से लगा रखी है, चैरिटी से लगा रखी है। तो वैसे ही मैं उतर गया, पता नहीं बेध्यानी में चला गया वहां मिलने के लिए और देखा कि वहां पे जो है एक बड़ा ही सुंदर सा एक क्रोशिया का टेबल क्लॉथ था, बड़ी सुंदर एम्ब्रॉयडरी थी और कलर जो था वो हमारी दीवार से मैचिंग था। मैंने कहा अगर मैं ये टेबल क्लॉथ ले करके इसको जो मैं टांग दूं दीवार के ऊपर तो इससे मेरा काम हो जाएगा। तो मैंने बस फटाक से टेबल क्लॉथ ले लिया और घर जाने की जगह वापस जो है चर्च की तरफ चला। और जब चर्च पहुंचा तो वहां पे देखा कि एक ओल्ड लेडी बैठी हुई है बस स्टॉप पे। तो मैंने उनसे पूछा क्या बात है, आप कैसे बैठे हो इतना लेट? कहती कि मेरी बस मिस हो गई है, अगली बस तो बहुत लेट आएगी, कम से कम 45 मिनट्स लगेंगे। तो मैंने उस लेडी को कहा कि आप आ जाओ मेरे साथ चर्च में बैठो, यहाँ बाहर मत बैठो आप, बाहर बहुत ठंड है, ठीक है। तो वो लेडी बैठी हुई थी और पास्टर जो है उन्होंने लैडर लिया और जा करके कील भी लेके आए कि भी वो जो टेबल क्लॉथ लेके आए हैं उसको जो है दीवार पे हैंग करने लग रहे हैं। तो जैसे ही दीवार पे हैंग किया तो लेडी ने कहा अरे पास्टर ये चीज चेक करो ना कि ये टेबल क्लॉथ बड़ा ही जाना पहचाना सा लग रहा है, इसकी नीचे की तरफ जो है कोई इनिशियल तो नहीं लिखे हुए, इसमें ईबीजी तो नहीं लिखा हुआ। पास्टर ने चेक किया और उस पर वाकई ईबीजी लिखा हुआ था। तो पास्टर बड़ा ही हैरान, तो कहते कि अच्छा ये ये कैसे? तो उसने कहा नहीं ये तो मेरा ही बनाया हुआ है। और कमाल की बात यह है कि ये जो है मैंने ऑस्ट्रिया में बनाया था, तो पैंतीस साल, पैंतीस चालीस साल पहले। और उसके बाद में जब नाजी ने ऑक्यूपाई किया ऑस्ट्रिया, तो मैं अपने हस्बैंड से बिछुड़ गई, उनको जेल हो गई और उसके बाद से मैं उनको दोबारा कभी नहीं देखी। फिर मैंने जो है यूएस आ गई। तो पास्टर ने कहा ये तो फिर आपकी तो बड़ी सारी यादें जुड़ी होंगी, मैं आपको ये उतार के देता हूँ, ये आप ले जाओ। तो लेडी ने कहा नहीं नहीं नहीं, आप लगाओ, अच्छा लग रहा है यहाँ पे, मैं इसका क्या करूँगी। तो फिर उन्होंने कहा कि चलो ठीक है, एटलीस्ट मैं इतना तो कर ही सकता हूँ कि आपको मैं घर छोड़ देता हूँ। तो पास्टर ने जो है लेडी को फिर जो है अपना वो लगाने के बाद में घर छोड़ दिया। और फिर जो है क्रिसमस आई और उन्होंने पूरा अपना क्रिसमस की ईव सेलिब्रेट करी, पूरी चर्च एकदम फुल थी, सब लोग बड़े खुश थे चर्च के खुलने से। एंड इवेंचुअली जब पूरा मास वगैरह हो गया तो सब लोग अपना घर चले गए। बट एक आदमी जो है वो बैठा रहा बैठा रहा और वो बार बार दीवार को देखे जाए। तो पास्टर उसके पास गए कि हाँ जी क्या बात है, आप बहुत देर से देख रहा हूँ कि आप गए नहीं और आप ये दीवार को देख रहे हैं। कहते कि अरे पास्टर यार ये टेबल क्लॉथ जो तुमने टांगा हुआ है ये कहाँ से लिया? बिल्कुल सेम टेबल क्लॉथ जो है मेरी बीवी ने भी बनाया था, तो मैं तो देख करके ही उसको याद कर रहा था। तो <laughs> उसने कहा अच्छा, तो कहते बताओ मुझे थोड़ा सा। और कहते कि मैं भी ऑस्ट्रिया से हूँ और जो है मेरी बीवी मेरे से जुदा हो गई थी क्योंकि मेरे को नाजीज ने कैप्चर कर लिया था, और पैंतीस साल से फिर मैं यूएस आ गया और को मेरी बीवी नहीं मिली, मैं तो रोज उसे याद करता हूँ। तो पास्टर को समझ में आ गया ये उसी लेडी का हस्बैंड है। और पास्टर ने कहा कि अच्छा चलो ठीक है, तो मेरे साथ गाड़ी में बैठो। गाड़ी में बैठे और उस लेडी से मिलवा दिया जो कि उसकी उसकी मतलब लॉन्ग लॉस्ट वाइफ थी। तो they were very very happy to meet each other. तो यानी ये जो टेबल क्लॉथ था वो एक सूत्रधार बन गया इन दोनों को आपस में मिलाने का। तो ये जो स्टोरी है इसका मॉरल यही है कि देखिए किसी भी चीज़ को अगर आप वाकई दिल से चाहते हो तो सूनर और लेटर वो आपको मिलनी ही मिलनी है। तो जो यूनिवर्स है, जो भगवान है, तो अगर आप वाकई किसी चीज़ को सच्चे दिल से चाहोगे तो वो आपको ज़रूर मिलेगी। और देखेंगे कि कैसे किस तरह के सर्कमस्टेंसेस बनते हैं। I am sure आपके साथ भी ऐसा हुआ होगा कि वो विश्वास नहीं होगा, बट वो जो है वो चीज़ ज़रूर हो जाएगी। तो never lose hope and you know you should always trust that you know the universe is working for you. तो यूनिवर्स और भगवान जो है हमारे लिए काम कर रहे हैं, बस ये क्लैरिटी होनी चाहिए कि आपको चाहिए क्या है। चलिए आज की Tech Tip की तरफ बढ़ते हैं। तो एक बहुत ही अमेजिंग ये टूल जो है, ये मेरे साथ जो मेरे आ, मेरी टीम में महेश है उसने शेयर किया, बहुत ही ज़बरदस्त टूल है। इसका नाम है watermark remover dot I O. तो कई सारी इमेजेस होती हैं, जैसे देख रहे हैं कि ये एक भालू की इमेज है और इस पर देखिए वाटर मार्क है। गाइस ये इतना अमेजिंग एआई टूल है, इसने देखिए मैंने अपलोड करी थी ये इमेज और इसने इस भालू की इमेज में से वाटर मार्क हटा दिया। और ये फ्री टूल है, आपको सिर्फ एक इमेज अपलोड करना है। तो P N G, JPEG, J P G, WebP किसी भी फॉर्मेट में आप इमेज अपलोड कर दीजिए और ये जो है आपको जो है आसानी से उसका वाटर मार्क रिमूव्ड इमेज दे देगा। तो गाइज इजंट दिस अमेजिंग? तो इसको नोट करके रखिए, इसका नाम है watermark remover dot I O. तो I will put the link in description. तो आई होप कि आपको ये भी टिप बहुत ही अच्छी लगी होगी। I look forward to seeing you in the next story.